मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक रेसिपी जो है मिक्स सब्ज़ी के साथ झींगा मच्छी की सब्ज़ी, है ना? तो हमने क्या लिया है? सॉरी, मैं आपको सब्ज़ी काटते टाइम दिखा नहीं पाई। ये मैं आज बनाने वाली हूँ बैंगन, जो मैं सबसे पहले फ्राई कर लूँगी। हल्का सा, ऐसा नहीं कि पूरा फ्राई करना है, जो कच्चापन है उसको हटाना है। तो हमने एक बार में तेल ले लिया, तेल भी हम ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे। तो बैंगन को पहले फ्राई करके हमने उठा लिया है। उसके हमने फूल गोभी काट के धो के रखी थी, उसको भी छोटा छोटा करके उसको भी हमने हल्का सा फ्राई करके उठा लिया। अब जो मैंने डाला है वो है परवल। तो जो हल्का सा तेल बचा हुआ था, अब देख पा रहे हो कढ़ाई में बिल्कुल भी तेल नहीं है, तो मैं उसी में थोड़ा हल्का सा जो परवल है उसके कच्चापन को निकाल दिया है। अभी हमारा जितना तेल था वो ख़त्म हो गया। फिर हमने सरसों का तेल से बना रही हूँ, तो मैं मस्टर्ड ऑयल डाला, दोबारा गरम किया अच्छे से। उसके बाद मैंने डाला डाला झींगा मच्छी। झींगा मच्छी हमने पूरा तो नहीं फ्राई करना होता है और कच्चापन भी ना रहे, तो अच्छे से मिडल फ्राई कर लेंगे कि हल्का हल्का ब्राउन हो जाए, बस बहुत होती है, तो हम उठा लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि जल्दी फ्राई हो। एक साथ अगर डाल दो तो उसमें से पानी निकलते हैं ना, तो एकदम बहुत लंबा टाइम लग जाता है और उसकी जो सॉर्टिंगपन होती है तो कढ़ाई जलने भी लगती है। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके फ्राई कर लो, फ्राई भी अच्छी होती है और कढ़ाई जलते भी नहीं है। तो मैं उसको दो बार में फ्राई कर लिया। अब जब हमारे झींगा मच्छी फ्राई हो गया तो तेल को हम गरम तेल में हमने पहले जीरा छौंक लगाया। जीरे के अंदर एक तेज़पत्ता डाल दिया। उसके बाद एक छोटा सा प्याज मैं बारीक काट के रखी थी, उसको लंबा लंबा करके उसको डाल दिया। जब ये हल्का सा फ्राई हो गया तो देखो, जब झींगा मच्छी फ्राई करते हो ना, हल्का सा कढ़ाई में लगते हैं, तो उसको हम जैसे प्याज डाला तो थोड़ा नमी आ जाती है ना कढ़ाई में, तो हम उसको करछी से चला दिया। अब हम क्या करेंगे, जो आलू था आलू डाल देंगे धो के, क्योंकि आलू को फ्राई करना नहीं होता है। और हमने फूल गोभी की जो कच्चा डंडी होती है ना, उसको भी काट लिया था, तो आलू के अंदर उसको भी रख दिया, दोनों एक साथ छौंक लगा दी। लगा के हम इसकी थोड़ा एक दो बार करछे से चला देंगे। फिर उसमें नमक डाल दिया।
नमक डाल के आलू को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। अभी मैं जो डाल रही हूँ वो थोड़ा सा अदरक डाला है, क्योंकि सब्ज़ी में मसाला मैं बहुत कम डालती हूँ और साथ साथ में मैं तेल भी कम, बहुत ही कम डालती हूँ। आप सब्ज़ी को ध्यान से देंगे तो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। और हमने अभी क्या डाला, थोड़ा सा हरा मटर डाल दिया, जो कच्चा मटर अभी सर्दियों का आ रही है, बहुत ताज़ा ताज़ा मटर है अभी तो मिलने लगी है। तो मटर डाल दिया थोड़ा सा, अभी दो तीन मिनट चला के फिर हमने इसमें टमाटर डाल दिया। एक टमाटर काट के डाल दिया। अब हम क्या देंगे, हल्दी, नमक, सूखा लाल मिर्ची। मैं मिक्सी में पीसती हूँ घर में, लेकिन बहुत बारीक नहीं पीसती हूँ, बहुत मोटा भी नहीं रखती हूँ और बहुत बारीक भी नहीं, नॉर्मल रखती हूँ, क्योंकि ज़्यादा बारीक हो जाती है ना तो करबीपन आ जाती है। तो हल्का उसको हल्का सा मिक्स करके जो फ्राई करके रखी हुई सब्जी थी उसको मैंने डाल दिया। डाल के हल्का सा पानी डाल के उसको हम चला दिए। चलाने के बाद क्या करेंगे, हमने ढक दिया। जब ढक, एक बार ढक्कन खोल के हमने जो जीरा भुना हुआ देखा था आपको, उसको पीस के डाल दिया, क्योंकि सब्जी बनने के बाद ही देना होता है उसको। दो चार मिनट पहले उसको डाल दिया। झींगा मच्छी डाल दिया साथ में दोनों। और फिर जब हमारा सब्जी बन गया, धनिया पत्ती डाल के मैं सब्जी को हटा लूँगी। ये बन गया हमारा मिक्स सब्जी झींगा मच्छी के साथ। अभी हम जीरा जीरा फ्राई कर रहे हैं वो भोला मछली के लिए। मुझे नहीं पता भोला मछली आप लोग जानते हो या नहीं, भोला मछली बोलते हैं हम लोगों के कलकत्ता में। तो उसको पहले जीरा हल्का सा फ्राई कर लिया, उसको हटा, रोस्टेड कर लिया, फ्राई किया, रोस्टेड किया, हल्का सा भून लिया उसको करके हमने थोड़ा सा सब्जी, ज़्यादा नहीं, <laughs> चार भोला मछली था हमारे पास तो उसी को बना रही हूँ। तो हमने उसको बहुत अच्छे से करक करके फ्राई करेंगे, बहुत अच्छे से फ्राई करेंगे इसको। दो दो मछली हमने पहले फ्राई कर लिया, अभी हमने दो और फ्राई कर लिया। अभी हमारे पास जो तेल बचा हुआ है उसी में हम जीरा डाल देंगे। जीरा डालने के बाद हम लोग एक प्याज, छोटा सा प्याज काट के उसमें डाल देंगे। जैसे ही हमारा प्याज थोड़ा सा नमी हो गया, फिर हम आलू पतला पतला करके काट के धो के रख दिया। अभी हम उसको डाल देंगे प्याज में। हम उसको सेम चलाते रहेंगे।
अच्छे से पाँच से सात मिनट आपको चलाना होता है कि आलू का जो कच्चा पानी है वो निकले, थोड़ा नमी हो, तब जाके आपको हल्दी टमाटर, नमक डाल के आपको फिर से उसको पाँच सात मिनट और चलाना होता है। और हमने इसमें डाल दिया हल्का सा अदरक पिसी हुई। सारा मसाला मैं सिलपट्टे में पीसती हूँ। सूखा लाल मिर्ची सिर्फ़ मिक्सी में पीसती हूँ, नहीं तो सारा मसाला मुझे सिलपट्टे में पीस के खाने की आदत है, क्योंकि बहुत टेस्टी बनती है अगर आप सिलपट्टे में मसाला पीस के खाते हो तो। अभी हम टमाटर डाल के अच्छे से चला दिया। टमाटर डालने से थोड़ा सा ना नमी आती है सब्ज़ी में, हल्का सा गीलापन होता है तो वो तो हम दो चार मिनट और चलाएँगे मिर्ची डाल के, चलाने के बाद फिर हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी डाल के उबाल आए तो ढक देंगे। ढक दिया। पाँच सात मिनट बाद आप आप देख सकते हो, ये जैसे ही निकाला, हमने देखा कि उसमें आलू नरम हो गया। और जब मैं ढक रही थी उस टाइम मैंने जो जीरा भुना था पहले स्टार्टिंग में, वो मैंने डाल दिया था उसमें। और जैसे ही उबाला है तो हमने आधे चेक करके देखा आलू नरम हुआ या नहीं। फिर जैसे देखा हाँ आलू पूरा पक गया, हमने दो मिनट के लिए मछली डाल दिया, डाल के ढक दिए थे। जब बन गया सब्ज़ी तब हमने उसमें धनिया के पत्ते, अभी सर्दी के टाइम में हरा धनिया डालो तो बहुत टेस्टी लगती है सब्ज़ी। देखो आप, इसमें मैंने कोई भी मसाला मसाला क्या है, कोई भी मसाला नहीं, बहुत कम मसाला डालती हूँ, लेकिन खाने में बहुत मस्त लगता है। ये हम खाना खाने बैठ गए, मस्त करके खाना खा रहे, कम तेल कम मसाला, testy खाना।